जो आपका ये पेपर आएगा इसमें एक कोश्चन फिक्स्ट है वर्मियर के लिपर्स का ठीक है और ये हर एक कॉंपूटिशन के लिए बहुत ज्यादा होता है और बहुत कम लोग होते हैं जो सीखना है सबसे चीज आपको पताता हूं स्टार्टिंग से क्या है आपको याद हो इसली क्लासे पर हमने आपको एक बात बताई थी लिस्टाउन सिंपल सा बताया था कि जो भी हमारे पास है ऑब्जिक्ट होता है इसकली इंस्टूमेंट होता है जिसे स्केल हो गया मिटर हो गया है जिस से की रेडिंग में जर्डबेंट में सबसे इंप्रॉटन्ट चीज़ होती है यह पता ह्ला कि कितना है यानि कि यह समझना ज्यादा इजी होता है कि हमारे पास एक मिल्टर स्केल है यह हो गया यहां आ गया वन पर इसके बाद इस तरीके से आगे बढ़ता रहता है अभी हमारे पास नार्मली मीटर स्केश होता है सेंटीमीटर में जो हम यूज करते हैं अब किसका इस्ट्रूमेंट का आगद पूछा जाए भाई लीश काउंट जो होता है इसका आगे यह से लिए इसको अगर में बद्धेंगे वन मीन्स लिश्कांट आप इसमीटर स्केल जो हमारे पास मिटर स्केल होती है तो हरे इसका अप्रिक हमारे पास होता है हम अगर उसको यूज कर रहे हैं तो हमें सबसे पले यह कंसेट्ट पता होना चाहिए कि इसका कितना है तब ही हमें इसको सॉल्व कर सकते हैं तो अब यहां पर हमारा जो टॉपिक है वो क्या है वर्मियर कैलिपर्स और इसको इसलिए बताया है कि इसको बोलते हैं जॉज अगर यूटूब चैनल पर मेरे जाओगे तो वहां पर इसका प्रैक्टिकल है बकायदा लैब में आपको वहां पर ज्यादा बेटर और समझ भी आ जाएगा अगर आपको समझना है तो सबसे पहले जो वर्मियर कैलिपर्स की सुरवात करते हैं इसको जो इन्वेंटेड कि यानि कि इसमें। कि रहाए घारो अरोट में किया करते हैं और य outreach होता है उतना ही को इसमें रहाएगा जो कि जादा है इन इ NSA नहीं करते हैं वहां पर ब Dieses कर्देश जिए नहीं कर्ते हैं यहां पर बमुद्वात रखिए बात आप यद्वादी रखिय गागा हुए कि इसके पर चीज को हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग इसकेसन करते हैं मेन इसकेल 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 होती है एक मेरी स्केल और दूसरी होती है वर्मियर स्केल कि मिस्केरवर्य पर इसकेर यह यहां पर देखिए आपको जो रीडिंग दिख रही है तिसे पर ही होता है यह देखें यह होगा इसके मेंड़ी यह जी रो वन टू थ्री यहां पर देखें वन आ गया है तो यह आपको दिख रही है यह वाली इसको बोलते हैं मेंड़ी यह इस ट्रिप के ऊपर होती है बीन इसके मोफ करता है और आपको देखें कि यहां पर देखें कुछ लाइन्स ट्रॉ है यह जो लाइन्स होती है इसको को लोग मोलते है और इसकी जो डिवीजन होते है कि आई पिगे 1000 एट या Full इसे यहां से यहां तक हम देख रहे तक कितना आ गया है लेकिन यह 9 mm के बीच में ही रहेगा तो क्या होगे आपको यहां पर क्या मिलेगा जैसे वन डिवीजन यह हो गया तू डिवीजन त्री डिवीजन पूर डिवीजन फाइड डिवीजन शिक्स सेवन एट नाइन और यह 10 हो गया है तो आप इसको यहां से कट करें यह तो इसकी डिवीजन होता है और इसकी जो लेंथ हो कि 9 mm देखिए यह एक इस पर नहीं जा पाए तो यह चीज़ आपको याद रखना है इस वेरी इंपॉर् होते हैं इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं एक बात याद रखिए कि जो होती है इसको हम लोग fix कर सकते हैं किसी डिजायर का मतलब होगे जिससे भीए हमारे पास लिए ओबजेक्ट है यह तरह से एक है सर्कुलर जिसकी हमें सब्सक्राइब करना कि इसको हम क्या तो सबसे पहले इसके कुछ पार्ट की हम लोग बात कर लेते हैं इसमें आप देख रहे एक जॉब बना हुआ है जिसके पीच में अब्जेक्ट फसा होता है उसमें कुछ हमने फसा दिया इसका भी जॉबड़ा है और यहां पर दो तरीके का जॉब दिख रहा है एक हो गया ज जे फॉड्ट जे वन जे टू को हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नल जॉज एक्स्टर्नल जॉज इसमें क्या है जे वन एंड जे टू जे वन और जे टू क्या हो गया एक्सटरनल जोग आगे की साइट और जो जे टू है आगे पीश्ञे मूफ करता रहेगा अब जैसे हमें इतना बड़ा था अगर आपजेक्ट हमें और बड़ा हो गया और पीशी चला जाएगा तो हमारे पास जो इसके बाद हम लोग देखते हैं तो डी पॉइंट पर आता है इंटर्नल जॉर्ज इसको हम लोग इंसाइड जॉर्ज भी बोल सकते हैं इस इन्टर्नल जॉर्ज निकालना हो अगर इसके बाहर का हमें डायमेटर निकालना होगा तो लोग इसको यहां पर इस्वे he और फिर करेंगे हुमकर उसके अंदर का चरह होगा तो अंदर क्यांतने मिलेरे हैं इसलिए हम लोग उपर ले जाकर कि इसको सेट करते हैं तो जो ऐसे ओकन होता और ऐसे फिक्स होता है और जे फोर है फिक्स होता है और जे फोर क्या है इसको बड़ा है चोटा है मतलब जतना इसने फिक्स होगा उसके काड़िक क्या होता है यह हो गया हमारा इक्स्टरनल जॉज इंटर्नल जॉज यह दो चीज़े हो गई इसके पाद नेक्स चीज आती है यह जो यहां पर हमने सॉरी जॉज लिख दिया है लिश इस टेल मतलब इसको पीछे निकली होती है जिसको लोग बोलते हैं इसका यूज चैनल बॉड़ी है उसके अंदर की डेफ्थ निखा लेगी तब तो वे इसके लोग में फसा सकते तो इसमें लोग टेल को अंदर इस तरह खिसका कर जाएंगे और अंदर होती चिली जाएगी और जब देख लेगे कि वहाई रीडिंग उतनी है और हम वहां से फाइंड कर सकते हैं फिसके होता है यह विजबाया गया सबसे पर हम लोग करेंगे कि इसका कितना होता है कि इसकी बात करें कि क्या करेंगे करेंगे चलिए तो देख लेते हैं कैसे निकलेगा इसका निकाल लेंके दो तरीके इसको में हटा रहा हूँ आप इसको लिखते चलिएगा अब इसका में लोग आते हैं प्रिंसिपल कि ऑच पर दिखना है तो इसका प्रिंसिपल क्या होता है बंदीर के लिपर्स का यह देखना है तो इसके प्रिंसिपल में पने को पता है तैन याली कि जो ये इसमें जो दिख रहा है इसको लोग बोलते हैं और इसकी लेंथ हमने आपको बताए थी होती है 9 mm तो अगर इसके डिविजन इसकोल तु 9 mm है तो वर्ल वर्णीयोग इसके डिविजन इसकोल तो क्या हो जाएगा हो जाएगा और हमें पता है कि जो में स्केल रीडिंग होती है यह होती है अभी स्टार्टिंग में हमने आपको लिट्र निकालना बताया था यह एक तरीके से वही तो है हमारे पास जो मेंटर इसकेल होती है वही तो यह देखिए यह जो लोग सॉल करेंगे इसको और थोड़ा सॉल करेंगे तो वन वर्मियर स्केल दिविजन इस इपल टू तो टेंसे डिवाइट करेंगे तो तो 9 mm होता यह यानी जैनी aumento 2 पात हूगी हो गहिए तो आपके इसके बाद हम्हों स्केल और 4 मिलेगा जाने कि यह जो हमारी में इसके बीच के अगर हम लोग डिफ्रेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा वन मिलीमेटर इस इक्वल टू सब्सक्राइब और इसकी वैलो कितनी हो जाएगी अगर अम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो मैं मिलेगा जिरो पॉइंट बन यहां से मिलेगी ओकें तो इसकी क्या अहां से कितना हो जाएगा जिरो पाइंट वन इसको बोल सकते हैं गोण यह होगी बात अब देखिए इसके बाद हम लोग और क्या कर सकते हैं करेंगे मैं आपको यहां पर बना करके दिखा देता हूं कि किस तरीके से हम लोग को अलग कर सकते हैं इस इसको मैं अलग करके दिखा रहा हूं इसका इसका था ठीक है अब देखिए इसका अब लोग यहां पर इसको इस इसके में बाहर लेकर गेश्ट इस तरह बना के दिखा रहा हूं कि यह हो गया हमारा मेंड इसके और मेंड इसके की सुरुआत यहां से मेलोग करते हैं यह हो गया जीरो और जीरो के बाद शुरू होता है वान टू टू ट्री फोर फाइप शिक्स ऐब एट नाइन हो गया और तेन पर हमारा आगया वन इसके बाद में वान टू टू ट्री फोर फाइप शिक्स सैवन एट नाइन और टैन हो गया यह हो गया शुरू इसके बीच में लोग क्या बुलते हैं वर्वियर स्केव यह तितने डिवीजन होते हैं अगर लोग इसको चिपका के रखेंगे दोनों जोर्ज को आगी मिला करके तो यह इस तरह मिलेगा यहां पर आ जाएगा किस पर 9 mm पर जो मेरी स्केव उस पर आ जाएगा ठीक है इतनी बासवाच में आ कि तो वी आपके जड़ा पाउस्कार हुआ होता है पिछ क्या होता है बिटा पीच दा इस्मालेस्ट वैल्डॉ आफ ले ग 현 जो सकते हैं जो ऐसी रीडिंग जिसको भी डिरेकली मेरी स्कील से एक्टुरेट कर सकते हैं जैसे हमें पता है कि बन सेंटीमेटर में किता डिवी कि उपने सेंटीमीटर हो जाएगा पांट कि इस का मतलब होता एक रहा है 축 जो फॉर्मूला होता है अगर पॉर्मूला करते हैं तो जैसे इतना संटीमीटर हो गया है तो 20 डिवीजन में कितना हो जाएगा टुए टिविजन इस इक्वल टू जीरो पाइंट वारिंटु होता है तो यह हो गया पीच मतलब पीच इस इक्वल तू होता है वन यूनिट पिछ का फॉर्मूला क्या होता है पिछ इज इपोल टू वन यूनिट अपन नंबर ओफ डिविजन नंबर अब मीटर स्केल पर हमने आपको बताया था वन अपॉन कितना था यहां से जो मिलता है अपने को पिछ मिल जाता है अधिक इसके बाद हम लोग फिर फाइंड करते हैं अब देखते हैं वर्मेर इसकेल का लीस काउंट कैसे निकलेगा यह सारी चीज़े चुक्चा वैसे देखते रही है सब आगे काम आई गा भी दिरे दिरे तो लीस काउंट क्या होता है लीस काउंट इसको हम लोग वर्मियर कॉंस्टेंट के नाम से भी जानते हैं यार रखेगा वर्मियर कॉंस्टेंट अगर किसी नुमेरिकल में आपको गिवन रहेगा तो वर्मियर कॉंस्टेंट और जैसे जो लीस काउंट होता है में स्केल डिवीजन और वह कितना आया था ये आया था वह कितना आया था इन दोनों को जब माइनस करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन एमें इसको गर हम लोग सेंटीमेटर में निकारेंगे तो यह फॉर्मूला आप याद रखेंगा कि जो इसकाउंट इसके रीडिंग और वन वर्नियर इसके रीडिंग यह हो गया तो यह एक तरीका हो गया दूसरा एक तरीका होता है अभी हमने क्या फाल्ट किया है दूसरा तरीका लीज काउट इसके टूब होता है पीच कि अपॉन नंबर आफ वर्नियर्स के डिविजन नंबर आफ वर्नियर्स के डिवीजन अब लोगों ने पीछे से पिछ फाइंड किया था और पिछ कितना आया था याद है आपको 1 mm हो गया और नंबर आप डिरीजन होता है तो कितना आ गया 0.1 mm कर सकते हैं तो 0.0 1.2 mm हो गया है तीरी केसे हम लोगール कहले होतं क्या होता है और कैसे हम लोग लिदिग कर सकते हैं अब इसका टोटल अगर हम लोग निकालेगे तो क्या होता है सिंपल से चीज है कि जो देखेए एक मट में इसको खटा रहा हूं अब इसका मैं एक बार स्कुर्ण लोगों किया क्या ठाई है और त्वीन क्या होगी हो जाएगी इसका माइन स्कूर्ण जी रो पॉइंट वन एम जी रो पॉइंट वन एम एम आ गया इसका लीस काउन यह देश्ट बसे री कहाली है दूसरा जो तरीचा था वह होता है वह जो होता है लीस काउंट इसको बोलते हैं पिछ पुइंड जी अपाउन नंबर ऑफ डिवीजन तो पिछ इसका आया था वन अंबर अब डीविजन होता है ठेव रहिजेश कर देंगे डिवाइड करेंगे शौरी जिरो पॉइंट वन एम एम यह हो गया इसको निकाले का तरीका बस और कुछ नहीं है और पीज का मतलब क्या का मतलब कैसे निकलता है एक यूनिट कितनी है मतलब जो में इसके बाद देखिए इसके बाद देखिए इसमें कुछ चीजे और अपने को जाननी है हां तो यह कहानी होगी वहाई चाहिए लीस काउंट हम लोगों ने फाइंड कर लिया वर्णियर करीपर्स का अब इसके बाद फिर और देखिए क्या है खौर में तरीका यह है कि इसका फ्लॉर्मूला क्या होता में यानि कि कैसे हम लोग वर्णियर स्किल को यूज करेंगी त पहले हम लोग देख लेते हैं हाउ टू यूज करने का जो तरीका होता है पहले तरीका यह है कि हमें कि कोई एक हमने सब्सक्राइब करने के बाद हमने सब्सक्राइब सक लिया इसकी रीडिंग अंदर में कुछ ऐसी दिख रही है में स्केल रेडिंग हो गई यह होगी में स्केल रेडिंग और जा मैं इसमें देखेंगे तो में इसके रेडिंग यहां सुनू होती है 0123456789 10 हो गया यहां पर वन सेंटिमेटर 123456789 10 2 सेंटिमेटर 123456789 इसके उपर हमारी मुव हो रही है वर्नियर स्केल तो हमने सब्सक्राइब यह हो गया और यहां पर हो जाएगा टूर फॉर फॉर फाइप सिक यहां कर देते हैं वन यह हो गया या इस तो इस तरीके से वन टू त्री फॉर फाइप सिक्स सेवन एट नाइड यह डिविजन हो गया इसके बीच में तो अब हमने कोई भी जॉर्ण इसके बीच भी जब सेट किया था इस तरीके से कोई अब्जिक जो में सेट किया कि स्लाइड हो करके यहां तक गया तो अब सबसे पहले यहां पर हो गया यह इस तरीके से हाँ वन टू ट्री फॉर फाइफ सिक्स सेवन एफ नाइन यह तैन डिविजन हो गया वाई इसका अब इसको अमनुक्त करेंगे देखेंगे यह हमारा है वर्नियर स्केल इतना जो दिख रहा है यह वर्नियर स्केल और इसके बीच में कोई भी ऑब्जिक्ट हमने सेट किया था अब देखिए इसका फॉर्मूला जो होता है लेंथ जो में बोल सकते हैं जो रेडिंग होती है में जो वैल्यू होती है मेजर्ड वैल्यू बोल सकते हैं मेजर्ड वैल्यू होता है विटा सबसे पहला होता है में इसकेल रेडिंग में इसकेल रेडिंग और प्लस लीच काउंट इन्टू वर्नियर स्केल रेडिंग यह जी में फॉर्मूला तेक है अब यह बात आ रही ह कैसे मिलेगी और मेंट इसके लेडिंग निकालने का तरीखा सिंपल सा है ऐसे ज्यादा कुछ कहाणी नहीं करनाई है में इसके पहला कॉइंट कहां पर मिर रहा है इसकी पहली लाइन है वह देखे आरही है वन तो में ससकी हमारी हो जाएगी वन इस सारे चीज़ें संटमीटर करना है इसके बाद में प्लस लगाएंगे लीस काउंट होता है इसका जिरो पॉइंट जील वन सेंटिमीटर रखी और इसके बाद वर्नियर स्केल अब वर्णियर स्केल रीडिंग हम देखेंगे इसमें से कौन सा डिमीजन ऐसा है जो में स्केल से एकदम कॉन साइड करें एक दूसरे के ऊपर मिले तो अब देखते पहला जैसे नहीं हो रा दूसरा नहीं हो राइए सेकेंड वाला देखिए यह कुछ जादा इसके साथ कॉन सब्सक्राइब करना है लेकिन आपको पता है कि जब भी हम लोग फिजिक्स या किसी इंस्ट्रुमेंटर यूज करते हैं तो उसमें एर्र होता है कि इसमें इतना है तो जब पता चल जाएगा तब हम वहां से यह कर सकते हैं कि अब एक मैं आपको और बता दे रहा हूं यहां पर एक तरीके से और बता दे रहा हूं तो देख लीजिए उसकी रीडिंग हम लोग फाइंट करने पहले एक और एक्जांपल कर दे रहा हूं है वर्दियर इस्केल के वरड़ ड्रॉ कर रहा हूं इसे का मतलब यह होगए इनकी मेरी स्केल ठीक है और मेरी स्केल में उपर बना रहा हूं देखे रहे गए आपको कैसा वर्णियर इसकेल गीवें तो पहले आपको दी जा रही है इसकी पहले रिडिंग वर्णियर इसकेल की वह दी गई वन एक टू टू ट्री फोर कि 5 6 7 8 9 और 10 हो गया होगा वन तू त्रीप्र फॉर फाइफ सिक्स त्रीजिए अब याद रखेगा हम अगर इसके बीच से यहां से काउंट कर रहें तो इसकी बीच का डिविजन देखेंगे कभी कभी आपको सीधा यहां से दे दिया जाएगा ऐसे वापनों दिया रहेगा क कपीड केसि दिया जाएंगी जो भी कोश्चन हो यह मता रहा हो यह हो गयाए 0 हुट जो मैं में स्टार्टिंग हो रही है वो दिन आ से कि यह डिए जीति यहां पर फाइड गो ci डिली है मत में सर्कली回來 हो चलता रही है यह हुग आपाइस का 10 डिवीजा आप देखिए हम आप से बोले कि इसकी निकारी तो आपको पता है जो रेडिंग होती है में तो मेजर डॉल्य जो होती है वो होती है वेटा में स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर इसकेल रीडिंग इंटू लेस काउंट यह हमने सिखा तो में रीडिंग में हमने क्या कहा जो पहली को साइट करेगा पहला देखे सुकर क्राइब दूरी करें को चाज़ता क्वां पा रम छेटवा दो लिसितना Abram 1.1 प्लस यह जाएगा 0.06 यानि कितना हो जाएगा आइट करेंगे तो 1.16 सेंटी में ग्रीडिंगा रहे है इसको हम फाइल करेंगे ठीक है पिटा और याद रखिए का फिची निकालते का तरीका होता है एक नेन स्केल कितनी है नंबर आप दिनी चलिए ऐसे पिछली का उता है तो इसको आज जिरुद याद रखिए का बार्थें कोश्चन आपको देंगे एए एक शेक देखा बाए चाला बाए तो इस कोश्चन में गोल में वन सेंटिमीटर आप दा मेन स्केल इस डिवाइड़ें इन्टू अगर इसका जो टेंटिमीजन है मतलब यह जो टेंटिमीजन है और जो बर्णिया स्केल का नाइन डिवीजन है दुनों आपस में करना है जो साइडन करना है तो पहला नंबर आपको-सक पना नमबर सरय पाइल है तो हमें पता पिछ namely भी होता है फोला जो हमने सीखा है यूनिट में इस्केल अपॉन कि नंबर आफ दिवीजिएन्स इन दा यूणिट नंबर ऑफ डिवीजिन टूंट इन दा युनित तो सिंपल सी चीज़ है लोग करते आ रहा है नमबर आफ डिवीजन मेस्ट ल कितना होता है वन होता है पूरा जाता है एक सेंटीमेटर वहता है नमबर आफ डिविजन होता है याने पीछ प्रिश कितना आगया यह हो गया फिर आपको बताना है लीज काउंट सेकंड पार्ट है ऐसे कोश्चन साइगा सिंपल सा देखें लीज काउंट सिंपल से कुश्चन है लेकिन देखने में हो सकता है सिंपल सी बात है एपीट होता है पीच क्या होता है नंबर आफ बर्नियर इस्केल दिविजन यह हो गया और पीच कितना है नंबर आफ डिविजन कितना होता है 10 होता है यह देखे 10 हो गया यहां से डेसिमन अटाएंगे जीरो आ जाएगा इसके लोग सॉल परेंगे 0.0 जीरो पॉइंट जीरो वर सेंटीवीटर तो इस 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 तरीका इसका यह हो गया इसके बाद फिर देखिए एक कोश्चन में आपको और बता रहा हूं यहां पर एक मैं आपको फीगर ड्रॉग करके दूंगा और उससे आपको फाइंड करना रहे इस इस वेरी इसको मैं हटा रहा हूं कोश्चन अंबर सेके अंडू साथ करेंगे तो कोश्चन नंबर सेकेंड है बिटा कोश्चन नंबर सेकेंड में डाइग्राम ड्रॉप कर रखा है इसे डाइग्राम ऑफ में स्केल जहां से देखिएगा जो में स्केल है यहां पर और यहां पर रॉप है इस तरीके से नंबर और विवीजन है इसमें वन टू कि फॉर और यह फाइव हो गया यहां पर नंबर लिखा हुआ है मतलब 1234 आया हो गया फाइव शेंदि निखा रहा है फिर इसके बाद यह हमारी मेन स्केल होती है यह है कि इन सेंटिमेटर चलिए नीचे हमारी आती है यह है और जो वर्मियर की स्केल है जिए फटर्ड नमबर पर जिसे यहां पर रहें यहां से लख करके यहां पर कुन साइड है और इसके यहां पड़िए जिए जीरों हो गया और इसमें पता है टेट डिवीजन्स होते हैं तो यह आपका हो गया वन यह हो गया थू ज्यांसे इसको बनाना पड़ेगा तो के बाद यह हो गया त्री के बाद फोर कॉंसाइड कर रहा है इससे इससे को साइट कर रहा है इसके बाद हो गया फाइल है पिर हो गया शिक्स ओंदो तो फ्री पॉर पाइप सिक्स एवर एप नाइब एक दिवीजिन और बचा है तो एक दिवीजिन कहीं पर बना सकते हैं है इस यह हमारी हो गहीं बजल में मत आपोर गया है कि पहला आपको और ठर्ड और आपको फाइनगा रिडिंग यहां से निगलेगा झdefense को भी त्याओं यह आपको फाइंड करना तो पहला काम हम लोग क्या करेंगे है पिजip करेंगे फिस का फॉर्मुला हम लोगों ने पढ़ा रहा है वह पढ़ा है यूनिट और मेरी स्केल इन अपन लोग न पढ़ा है तो यूनिट यूनिट अपन फिसकेल ऑन बहुत अपन वार्ण में नमब सबस्क्राइब कि यूनिट कितना हो जाएगा टू हो जाएगा तो आप दिए वद इस बात को आति याद रखे गाने सकते पृर सेकंड अपने को निकालना है whereby ऑं अपॉन होगी से टो नमबर आफ डिलीजन किसका होता है बिटा नमबर आप इसकेल दिश एक सब्सक्राइब स्केल तो पिछ हमारा आया है जिरो पाइंट जिरो पाइंट जिरो वान नम्बर आप डिलेजन वर्लेर इसकेल पे टेन अब आप ऑंटेन कर दिया यह होगया 0.01 70 मील्टर है फिर आपको थर्ड निकालना है रीडिंग आखिर में रीडिंग देख रहा है तो रीडिंग का हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था वो था बिटा में स्केल रीडिंग करते हैं हम लोग यह देखेंगे कि कितने पॉइंट पर है तो देखें यहां से तीछे से आया है तो यहां पर चुपा है यहां तो यहां तक हो गया तो यहां तक हो गया तक हो गया तक है अब इसके बाद में जो काउंट किया हमने वो पॉर पॉइट वन फॉर पॉइंट टू पॉर यहां पर हो गया था यह फॉर है इसके बाद में क्या करेंगे रिडिंग बिपए करते हैं कौ साइडिक दिखाते है कि को फिर फिर नंबर कर यहाँ थी पहला उपस्टा क्रदोड्र कितना हो जाएगा यह 4.7 प्लस मुल्टिप्लाइब करेंगे तो प्लस हो जाएगा 0.04 इसको एड़ करेंगे 4.7473 में इसको याद रखेगा जो पहला पॉइंट नम्बर जो कॉन साइट करेगा वही होता है आपका में इसके लेड़ी अगर यह यहां पर होता है अब इसके बाद यह इसके एक इससे आपका क्लियर हो गया होगा हम एक बात आपको और बता दे रहा हूं हम लोग एरर सीख लेते हैं कि एरर होता कैसी है इसके बाद हम लोग और नोमेर का साइट रख पढ़ेंगे इतना हम नहीं से सौंक तरा है कि थोड़ा आपको समझना है आज आज आए कि जाए आए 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 अगा आए आए अधिक इसमें हम लोग बात कर रहे हैं एरर की तो अनुक्त सबसे पढ़ें देखते हैं जीरो एरर कि आखिर में होता क्या है जीरो एरर सीखेंगे क्या मतलब होता है वह लोग कैसे करेंगे जो भी इंस्क्रुमेंट होता है वह जो भी रीडिंग करेगा उसमें जरूरी नहीं कि हम लोग आपकर रीडिंग को मिलना है तो हमें इसमें जीरो एरर मतलब कह सकते हैं एक करक्तर मेजर्मेंट करना है तो जरूर होता है Wiim और यह सपोज यहां से तरह नहीं सटार्टके रख दिया और नहीं और पर एक दूसरे से और नहीं कर रहा है आगे पीछे है तो मत्तरब इसमें अरर था है तो पहला की सबसे पहले यहां पर करेंगे तो अगर जो भी वर्बनेर स्केल है अगर इसमें जो भी एरर है सब्सक्राइब कर लेते हैं कि हमारे पास वर्नियर स्केल हो गया है और इसमें जीरो हो गया इसके बाद में हमने नमबर ऑफ डिवीजन इसमें बना दिया फड़ा बना देता है शिक्स सेवन एट नाइन और यह हो गया यह हो गया यह हो गया हमारा में इसकेल रीडिंग अब देखें इसके नीचे हम बनाते हैं वर्नियर स्केल है वो थोड़ा आगे है इस यह है अगर ऐसा नहीं हुआ तो समझे कि यह पर चर्थ तो अब इसमें आगे देखते हैं क्या है अब देखिए इसका हम लोग बना लेते हैं तो क्या बनेगा इसका बनाते हैं 1234 यह हो गया 56789 और यह हो गया इसका हो गया अब देखिए इसका जो में स्केल है यह कितना होता है जीरो हो गया अब जीरो देखिए क्या है कि इससे थोड़ा आगे रखना यह वाला जीरो यह रहा लेकिन यह वाला जीरो देखो थोड़ा आगे इसलिए इसमें अगर कभी वर्नियर स्केल रेडिंग जीरो से अगर कौंज साइट नहीं हो करके राइट हैंड साइड में चली टो इसमें अर्र को हम लोग क्या बोलते हैं मतलब इस अगर की पहले से लेगी तो एरर आ गया है तो इस टाइब के रखन को हम हम लोग क्या होते हैं पॉजिटीव एरर आप पॉजिटीव एरर है तो पॉजिटीव एरर का करेक्षण कैसे होगा तो जो करेक्षण होता इसका जो एप्ट फॉर्मूला होता है सटर्ट एक साब् में होता है उसकतर ना जो क्या करतें चीजिंगे जाधा रिचशकुन तो कर्नेटलमक अच्छा करने पाद में जोता है और सब्सक्राइब को शल्मक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहा है तो बात बन जाएगी यह देखिए यहाँ पर जादा रही है तो इसको बी हमारी नीडिंग आएगी उसको में क्या करेंगे कितना हम माइनस कर देंगे मतलब जो भी करेक्टेड रीडिंग होगी करेक्टेड रीडिंग में हम लोग क्या करेंगे इसको माइनस कर देंगे मतलब यह हो जाएगा मेजर्ड मेजर्ड रीडिंग और यह माइनस करेक्ट्षन जीरो करेक्ट्षन पॉजिटिव जीरो करेक्ट्षन लिख रहते हैं यह हो जाएगा हमारा अब देखिए इसका एक्जाम्पल में आपको बता रहें एक्जाम्पल कैसे हैं अगर हमारे पास कोई एक नुमेरिकल आ गया तो इसका जो फॉर्मूला होता है मेजर्ड रीडिंग जो हो जाएगी की इसमें एरर कह रहा है कि इसमें एरर भी है तो एरर पॉजिटिव एरर जो है वह पॉजिटीव एरर माल लिया 0.07 माल लिए स्केल बीट होता है में की इसकेल रीडिंग इंटू लीस काउंट और अब क्योंकि इसमें एरर है तो माइनस हम क्या कर देंगे बिटा एरर तो भाई में इसकी रीडिंग हमारी कितनी है इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 3.26 माइनस कितना है 0.07 आप इसको माइनस कर देंगे तो जो भी एंसर मिलेगा वह आपकी करेक्टेड रीडिंग हो जाएगे बास बज में आगी कोई दिक्तर तो यह हो गया हमारा पॉलिटिव एरर अब इसके बाद हम लोग करेंगे नेगटिव एरर तो पॉलिटिव एरर में क्या हो रहा था हम देख रहा थे जो 0 था इससे में जो बनिया इसकी इल था वह आर्गी चला गया था तो हमने इसको पॉ तो जहां लोग नेगटिव एरर यहां पर पॉइंट करेंगी तो उसका पॉड़ा अलग करीका है तो हम लोग देखतें में इसकेंड क्वाइंट एरर में नेगटिव एरर नेगटिव एरर चलिए तो अब देखिए नेगटिव एरर में फिर हम लोग देख लेते हैं क्या है तो सेम तिंग वेटा अगर जीरो क्या है इसके आगे जैसे यह हमारी हो गई में स्केल ठीक है और में स्केल का जीरो हो गया यह हो गया यह हो गया 10 फिर तो त्री फोर पाई शिक्स सेवन एट नाइन और यह हो गया टेन वना फोर हो गया यह हमारी है इसकेल रीडिंग और यह सेंटीमेटर फिर हम देखते हैं वर्नियर स्केल में क्या है जो वर्नियर स्केल है यह थोड़ा आगी चला जाएंगे यह देखें जाने कि वर्नियर स्केल है उसका जीरो देखें पॉजेक्टिव में क्या था इसके राइट हैंड साइड था इधर देखें लेट रेडिंग कम लेगा तो यह हमारा हो गया जीरो और फिर हमने इसको क्या कर दिया एड करा दिया है इसका हम लोग देख लेते हैं रेडिंग है क्या तो इसे हम लोग कौन साइडिंग भी देख लेगी कौन सा किसके साथ कौन साइड कर रहा है चली पाए ओके तो पहले तो यह तो हो गया जीरो पर अब इसके पाद देखते है डिवीजन में इसके लाइन पर होना चाहिए था लेकिन इसका मतलब यहां पर नेगेटिव एरर है तो नेगेटिव एरर का फॉर्मुला जो होता है करेक्सन का वो क्या होता विटा पर इसका पॉजिटिव एरर में हम लोग क्या करते हैं सब्ट्रेक्ट करते हैं यहां पर नेगेटिव एरर है मतलब कम रीडिंग निकालेगा तो इसका फॉर्मुला होता है करेक्सन इजिक्वल टू प्लस एंड माइनस कौन साइडिंग डिवीजन आफ वर्नियर स्केल कौन साइडि मिए नाव यहां पर पार के यही एक एंडिया यहां पर होता है टेन्ग का मतलब क्या होता है यानि कि आप है लिख सकते हैं यहां यह है टोटल नंबर को है कि टेटेंग आगे चली गई है इसे हम लोग 10 से माइनस कर देंगे जितना कॉंसाइड करेगा तो इसका रेडिंग काम लोग निकाल लेते हैं तो इसको नहीं कर देखिए यह हमारा 10 है को साइटिंग डिवीजन आप देखिए इन में से कौन से कौन साइट कर लिए यह से कर रही है थर्ड फॉर्ट फिट शिक्स सेवन एफ नमबर देखी यह वाज यह थोड़ी कॉंसाइट कर रही है वह वाज से तेंगे टेंगे टेन इंटू लीश काउंट कितना है 0.01 ही होगा इसको solve करेंगे plus 10-8 करेंगे 2 हो जाएगा into 0.01 मतलब यह हो जाएगा plus 0.02 70 meter this is least zero correction यानि इसमें कितना error है इतना negative error है तो correction के लिए हमनों क्या करेंगे इतनी value एड करतेंगे जो भी हमारी reading आएगी उसको इसको क्लियर कि यह करेक्शन का तो भाई हमारा पूरा प्रेल हो गया खतम तो आप देखिए हम आपको कुछ इस डाइग्राम इसमें देंगे और उस डाइग्राम से आपको इसमें पोश्चन निकालना है मतलब सेल्यूशन करना है कि फिला दो सेल्यूशन से पहले हम थोड़ा और कल लेते हैं नुमेरिकल सौल कर लेते हैं प्रेक्टिस कर लेते हैं फिर उसके बार देख क्या करना है कि इस पर बेश देख लेंगर क्या है तो अदिटेटे सारी जी इसमें लोग कर चुक्य है अब केवल नुमेरिकल प्रेक्टेस है वागी यह क्या आगया क्या है इसमें नुमेरिकल है है हम लोग देखते हैं क्या सब्सक्राइब कर रहा है इसमें है आप वर्णियर इसकेल इस तेन डिवीजन इसके टेन डिवीजन अगर ट्विटी ट्वेल दिया रहेगा तब आप ध्यान रखिएगा कैसे करना इक स्लाइट इस स्लाइट ओवर अमेल स्केल ओवर अमेल स्केल फिच थर इस 1.0 mm जिसके टेंड है 1.0 mm 2.0 mm थी नंबर अवीजन इस देन अबुम अफ दिवीजन lef on left hand left hand of zero of vernier scale, zero of vernier, zero of vernier on main scale, on main scale, R4, R4, मतब जो main scale के साथ को इसाइड करना हो 4 है, and the 6th vernier scale division कों साइड, scale division कों साइड, with main scale, length in centimeter, मतब रेडिंग निकालना है, calculate length in centimeter, यह आपका पहला कोशन है, इसमें total करना क्या है बहुत हीजी है, कोई बहुत जादा टेंसर नहीं है, सबसे हो गया है, slide कर रहा है, slide, whose pitch is 1.0 mm, तो भाई सबसे पहले तो हम लोग इसका निकाल लेंगे, solution पे जब इसका आप 1.0 mm, तो 1.0 mm, तो इसको centimeter बद लेंगे, 0.1, इस pitch हो गया, फिर इसका निकालेंगे, least count, तो least count is equal to pitch upon number of division in vernier scale, तो pitch कितना है, 0.1 और number of division वर्नियर स्केल में कितना है, 10 है, miss it will be 0.01 cm, तो यह मिल गई अपने को least count बिलिया, यानि जो वर्नियर स्केल अपने को given है, उसका least count आ गया, 0.01 cm, तो reading क्या हो जाएगी, reading of length is equal to होता है, main scale reading into plus vernier scale reading into least count, तो main scale reading हम लोग कैसे लिका लेंगे, is the number of division on the left hand of 0 error, on the main scale are 4, यानि कि इस पे जो हम लोग आते हैं मतलब 4 number पर इससे क्या कर रहा, main scale से कोंसाइड कर रहा है, क्या बोल रहा है, question में बोल रहा है, if the number of division on the left hand of 0 of the vernier on the main scale are 4, मतलब इस साइज में, इस साइज में जहां पर इस कोंसाइड करता है, तो कितने नंबर पर कोंसाइड कर रहा मतलब हो जाएगा, इसको सॉल्व बने पर हो जाएगा, 4.06 इसको आड़ करेंगे, इसको एड़ करना है, तो एड़ यह कैसे होगा, इसकी रीडिंग क्या आएगी, एक बात हम लोग इसमें थोड़ा मिश्रेक हो सकता है, यहाँ पर गिवन है, यह जो फोर्थ की बात कर रहा है, वर्मेर आउनदा में इसके लाट फोर्थ, यह बिटा गिवन है आपका mm, तीक है न, क्योंकि यह यहाँ की बात हो जो लिए है, यहाँ की बात हो जानी कि mm आए गए, तो 4 mm, क्योंकि इसना तो सेंटीमेटर में है, तो 4 mm में है, इसको सेंटीमेटर में बद लेंगे, तो मिलेगा 0.4 mm, तो यह हो जाएगा 0.4, मतलब यह हो जाएगा 0.406 cm, अपसान में आगे है, जैस में थोड़ा था, चलिए बाई, और इसको देख लीजे साया, तो और भी कुछ, एक सेकड़ इसको फिल सिक्वार करेक् होगे आपका, इसको करेंगे 0.4 plus 0.06, अब इसको करेंगे, तो यह आजाएगा 0.460, now this is correct, यह दिखे, sorry for the mistake, चलिए तो क्योंकि यह क्या बोल रहा है, कि if the number of division on the main, on the left hand, of the 0, यहां से शुरू हो जाएगी, यहां से शुरू हो जाएगी, जैसे हम डाइग्राम हमें, पहला नमबर यहीं आ गया था, वर्नियर का, 0.0, अब यह हमारे कंडिशन, चाहिए, अब यह हमारा आ गया, पी पार्ट में करेंगे, इसमें नेगेटिव एरर है, कितना नेगेटि जो लेगेटिव एरर है, यह अपने को गिवन है, 0.03, तो और यहां से क्या करेंगे, हम लोग, अब यहां पर यहां पर जो गट्रेडिंग होगी, यह इक्वल टू हो जाएगा 0.460 प्लस 0.03 इसको आप एड कर लेंगे तो एड करने के बाद इसका जो एंसर आएगा 0.490 0.490 सेंटीमेटर तो दिस इस करेक्टेड रिट ओके एड़े क्लेर और नॉट तो यह तो हुए आपकी पूटल कहानी और वर्नियर कैलिपर्स अब इससे डिलेटेड जिद्टे भी नुमेटर्स आपको मिलते हैं यह हैं आप इसको सॉल्व करिए फिर हम लोग कल की क्लास में एक बार फिर से इसको पुड़ा सीथ ओके इसको अच्छे से बैठ करके पूरा पढ़िएगा उसको अच्छे सॉल्व करेंगे फिर देखा जाएगा कितना सही है आपका कितना गलब है ओके टेक्स प्राट में लगाएंगे नहीं लगांगे लगांगे तो फिलाल मैं नहीं लगांगे तो चाहें लगा लेंगे ठीक बिल्ड़ा वह एक दिन में हम खत्म कर देंगे अब लगे अगे बADEY को अच्छो यहां कर दो। लगे। झाल झाल